Namaste guys, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं khamzat chimaev ने क्या कहा light heavyweight champion Alex Pereira के बारे में। तो रिसेंटली khamzat chimaev का एक रैंडम ट्वीट आया जिधर उसने ये कहा, Dana White let me finish him. Khamzat Chimaev को ऑलरेडी एक काफी बड़ा जंप मिल गया है एंड I don't think कि ufc उसे एक और जंप देने वाली है जिधर वो लाइट हैवीवेट डिवीजन में एकदम से जंप कर जाए और चैंपियनशिप बेल्ट के लिए फाइट कर ले। I think कुछ सालों के लिए middle weight division Khamzat Chimaev का होम रहना चाहिए जिधर सबसे पहले वो चैंपियन बने, और अगर वो इस डिवीजन का चैंपियन बन जाता है तो फिर उसका एम होना चाहिए कि वो मल्टीपल टाइम्स इस टाइटल को डिफेंड करे, और अगर वो ऐसा कर लेता है तो फिर ही उसे चाहिए कि वो नेक्स्ट डिवीजन में मूव करे। I think light heavyweight division के लिए khamzat chimaev एक अंडरसाइज फाइटर है, बट क्योंकि khamzat chimaev की ग्रैपलिंग काफी अच्छी है तो इसीलिए with the right matchup who knows वो लाइट हैवीवेट बेल्ट के लिए भी चैलेंज कर ले। अब Alex Pereira को कॉल आउट करना कोई मीनिंग तो नहीं बनाता, बट एक काफी स्मार्ट कॉल आउट है क्योंकि khamzat chimaev के पास ग्रैपलिंग एडवांटेज होगी जो मे बी उसके पास बाकी लाइट हैवीवेट फाइटर्स के अगेंस्ट ना हो। But right now it is too soon और khamzat chimaev को चाहिए कि वो मिडिल वेट डिवीजन में फोकस करे। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं pfl और बेलेटोर के बारे में। तो काफी डे से हम न्यूज सुन रहे थे कि कभी भी बेलेटोर ओवर हो सकती है और अब फाइनली बेलेटोर का एंड आ चुका है क्योंकि pfl ने बेलेटोर को बाय कर लिया है। इसका मतलब ये है कि जो बेलेटोर के फाइटर्स थे वो अब pfl के फाइटर्स भी बन गए हैं और अब ये दो ऑर्गेनाइजेशंस कंबाइन होके एक बिग ऑर्गेनाइजेशन बन गई है। अब क्योंकि सेम वेट क्लास के pfl में भी चैंपियंस हैं और बेलेटोर में भी चैंपियंस हैं, तो इसके बारे में pfl के फाउंडर डॉन डेविस ने यह कहा कि वो इस आइडिया को बहुत ज्यादा लाइक करता है जिधर वो चाहता है कि pfl champions versus Bellator champions की फाइट हो। अब इसके बाद dana वाइट के बारे में डॉन डेविस का यह कहना था कि ufc और dana वाइट अब वरिड हैं। बेसिकली डॉन डेविस का यह कहना था कि ये चीज अब तक सबको पता लगी है कि जब तक dana वाइट को कोई डेंजर नहीं होता वो किसी चीज पर कमेंट नहीं करता, पर जब कोई डेंजर आता है तो फिर वो उस चीज को डिसमिस कर देता है। dana वाइट ने pfl के बारे में पिछले चार सालों में बात नहीं की, बट ये रिसेंटली सिक्स मंथ्स में dana वाइट ने pfl के बारे में बहुत ज्यादा बात की है और इससे यही पता चलता है कि dana वाइट वरिड है। I mean don Davis के ये तो बिजनेस वाले फाइटिंग वर्ड्स हैं, तो अब ये देखने में काफी मजा आएगा कि dana वाइट इसका क्या रिप्लाई देता है और क्या pfl plus Bellator UFC को हरा सकते हैं या फिर नहीं।
How close do you feel like you are now to the UFC?
Everybody knows Dana well enough that he only dismisses things that worry him, or else he just doesn't comment. He didn't comment on the pfl for four years 'cause he wasn't worried. He's commented on the pfl a lot the last six months. He's worried. Um, what specifically worried him about Bellator is the metrics we put on the press release.
30% of that roster ranked in the 25, top 25 per Fight Matrix rankings. So this is not Dana gets to rank his own guys. Mm-hmm. <laughs> Don's ranking his own guys. As you know, there's only one group that ranks all fighters, Fight Matrix, independently. 30% of the UFC roster is top 25 ranked, and now our combined company of PFL and Bellator, 30%. The same. Our cards are gonna be better. Better. Because what they put on this year was ranked 70, and what we're gonna put on next year is ranked 40. That's why he said, I don't know why in God's green earth anybody's buying this. Because he's smart, and he knows that. <laughs> UFC ain't the NFL. We're not the XFL. But he wants you to think that. And it's just a matter of time before that starts to get more well-known. And we're not number two, we're a co-leader. He doesn't want that. That's what's going on.
अब इसी के साथ फ्रांसिस एंगानू के बारे में डॉन डेविस ने यह भी कहा कि नेक्स्ट ईयर यानी कि 2024 फ्रांसिस एंगानू फाइट करने वाला है डियोंटे वाइल्डर के साथ, और वो बिलीव करता है कि ये फाइट होगी mma रूल्स के अकॉर्डिंग, यानी कि फ्रांसिस एंगानू और डियोंटे वाइल्डर की जो फाइट होगी वो एक बॉक्सिंग फाइट नहीं होगी बल्कि मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स फाइट होगी। अब अगर ये फाइट हो जाती है तो I don't know Deontay Wilder अपने आप को कैसे डिफेंड करेगा अगर फ्रांसिस एंगानू ने उसे टेक डाउन कर लिया या फिर किक्स और एल्बोस को थ्रो करना स्टार्ट कर दिया। देयर इज अ रीजन कि क्यों बॉक्सर्स mma में जाकर फाइट नहीं करते, और अगर ये फाइट बुक हो जाती है तो ये चीज सबको पता लग जाएगी। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं डस्टिन पोरियर के बारे में। तो इन रिसेंट डेज में और मल्टीपल इंटरव्यूज में डस्टिन पोरियर बहुत बार बोल चुका कि वो रियली चाहता है कि वो ufc 300 में फाइट करे, और अब recently it's looking like UFC ने डस्टिन पोरियर की ये विश को पूरा कर दिया है, क्योंकि रिसेंटली डस्टिन पोरियर ने ट्वीट किया वर्किंग ऑन समथिंग हैशटैग 300। तो it's looking like Dustin Poirier UFC 300 में फाइट करने वाला है, but I really don't know Dustin किसके साथ फाइट करेगा। अब डस्टिन तो चाहता है कि वो कॉनर के साथ फोर्थ फाइट करे, बट कॉनर की फाइट उसे नहीं मिलेगी क्योंकि आई डोंट थिंक सो कि ufc माइकल चैंडलर को इतनी ज्यादा वेट करवाएगी कॉनर की फाइट के लिए और एंड में चूज करेगी डस्टिन पोरियर को। एक तो ये चीज फेयर नहीं होगी और दूसरा माइकल चैंडलर पागल हो जाएगा, तो let's not do this. But अगर कॉनर नहीं तो फिर डस्टिन पोरियर किसके साथ फाइट करेगा? रिसेंटली डस्टिन ने नेट डियाज को भी कॉल आउट किया था, तो मे बी नेट डियाज वापस आ जाए, बट इसके चांसेस भी बहुत कम हैं। So what do you guys think, Dustin Poirier का नेक्स्ट ओपोनेंट कौन होना चाहिए? Let me know in the comments. आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं फेदरवेट चैंपियन अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की के बारे में, जिधर अलेक्जेंडर ने बात की उसके नेक्स्ट ओपोनेंट इलिया टोपुरिया के बारे में। तो बेसिकली अलेक्जेंडर इलिया टोपुरिया को वार्न कर रहा है, जिधर उसने ये कहा कि इलिया टोपुरिया को लगता है कि वो ऑलरेडी इस डिवीजन का किंग बन गया है, बट इलिया टोपुरिया ने अभी तक शार्क्स के साथ भी स्विम नहीं किया और जब वो शार्क्स के साथ स्विम कर लेगा तब जाकर वो बनेगा एक जायंट फिश यानी कि मेगलेडॉन। बेसिकली इधर अलेक्जेंडर का ये कहना है कि अभी तक इलिया टोपुरिया ने टॉप लेवल फाइटर्स के साथ फाइट नहीं की है और जब वो टॉप लेवल फाइटर्स के साथ फाइट कर लेगा उसी के बाद वो खुद को एक टॉप लेवल फाइटर बोल सकता है। इलिया टोपुरिया को उसके करियर को देखना चाहिए कि मैक्स हॉलोवे के साथ फाइट करने से पहले उसने कौन कौन से फाइटर्स के साथ फाइट की थी।
इलिया टुपोरिया एक यंग फाइटर है और वो इस फाइट में इलिया टुपोरिया को एक लेसन लर्न करवाएगा, जिधर वो इलिया टुपोरिया को हम्बल करने वाला है। मे बी फिर उसके बाद इलिया टुपोरिया को समझ आए, क्योंकि अभी उसे लगता है कि इलिया टुपोरिया के अराउंड सही लोग नहीं है जो उसे हम्बल कर सकें। So what do you guys think about this? क्या इलिया टुपोरिया भी सही वे से ufc में टेस्ट नहीं हुआ है या फिर इलिया टुपोरिया टेस्ट हो चुका है और वो रेडी है चैंपियन के साथ फाइट करने के लिए? आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं सर्गे पावलोविच ने क्या कहा interim heavyweight champion Tom Aspinall के बारे में। तो सर्गे पावलोविच का यह कहना था कि उसकी लास्ट फाइट ने उसे और भी ज्यादा मोटिवेट कर दिया है, जिधर वो श्योरली वापस आएगा और 100% अपना रिवेंज लेगा। मेरी ओपिनियन में सर्गे पावलोविच एब्सोल्युटली आ सकता है टॉप पोजीशन में, जिधर मैं डेफिनेटली बिलीव करता हूं कि एक दिन सर्गे पावलोविच अनडिस्प्यूटेड बेल्ट के लिए फाइट करेगा। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो एक फाइट अपडेट है मिडल वेट डिवीजन को लेकर, जिधर रिसेंटली ufc फाइट नाइट जो थर्ड फरवरी को होने वाली है उसकी मेन इवेंट फाइट को बुक कर दिया है, जिधर ये मेन इवेंट फाइट होने वाली है रोमन डोलिट्से वर्सेस नसरुद्दीन इमामोव के बीच। So that's it for today guys. आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।